नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज वैशाख शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि और रविवार का दिन है। आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक वृद्धि योग रहेगा। साथ ही आज पूरा दिन पूरी रात समस्त कार्यों में सफलता प्रदान करने वाला रवि योग भी रहेगा। इसके अलावा आज दोपहर बाद तीन बजकर तीस मिनट तक मघा नक्षत्र रहेगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिषीय गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज यह योग नहीं बन रहा है। अब यह योग एक मई की शाम पाँच बजकर इक्यावन मिनट से रात दस बजकर दस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग नहीं बन रहा है। अब यह योग तीन मई की सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट से रात आठ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त तीन मई की सुबह छः बजकर नौ मिनट से सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर तीन मिनट से रात दस बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि एक मई की सुबह छः बजकर ग्यारह मिनट से सुबह सात बजकर एक मिनट तक और एक बार फिर सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट से सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त छः मई की सुबह पाँच बजकर सैंतीस मिनट से सुबह दस बजकर इक्कीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है।
अब ये मुहूर्त तीन मई की सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट से सुबह आठ बजकर अट्ठारह मिनट तक और एक बार फिर सुबह दस बजकर तैंतीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त शाम छः बजकर नौ मिनट से रात दस बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि एक मई की रात दस बजकर दस मिनट से रात बारह बजकर तेरह मिनट तक और एक बार फिर रात बारह बजकर बाईस मिनट से देर रात एक बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त तीन मई की सुबह दस बजकर तैंतीस मिनट से शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट तक और एक बार फिर शाम सात बजकर छियालीस मिनट से रात ग्यारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मिथुन, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा शाम पाँच बजकर पंद्रह मिनट से शाम छः बजकर चौवन मिनट तक। मुंबई शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट से शाम छः बजकर उनसठ मिनट तक। चंडीगढ़ शाम पाँच बजकर उन्नीस मिनट से शाम छः बजकर उनसठ मिनट तक। लखनऊ शाम चार बजकर उनसठ मिनट से शाम छः बजकर सैंतालीस मिनट तक। भोपाल शाम पाँच बजकर नौ मिनट से शाम छः बजकर छियालीस मिनट तक। कोलकाता शाम चार बजकर पच्चीस मिनट से शाम छः बजकर बीस मिनट तक। अहमदाबाद शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम सात बजकर पाँच मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज शाम चार बजकर उनचास मिनट से शाम छः बजकर तेईस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व। आज घर से निकलकर उत्तर पूर्व या दक्षिण पूर्व दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर पूर्व या दक्षिण पूर्व दिशा की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम पर चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे। और आइए शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की।
मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए फेवरेबल रहने वाला है। आज व्यापार में आपकी सफलता सुनिश्चित होगी। धन लाभ के सुनहरे मौके मिलेंगे। आज घर परिवार का वातावरण बेहतर बना रहेगा। इस राशि के जिन लोगों का रेस्टोरेंट है उनके धन में वृद्धि होगी। आज उच्च अधिकारी आपसे प्रसन्न होंगे। घर पर मेहमानों का आगमन होगा। आप अपने करियर को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, जिसमें आप कामयाब भी होंगे। ऑफिस में कुछ लोग आपकी सकारात्मक सोच से प्रभावित होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए नई उमंग लेकर आया है। आज परिवार में हर्ष और उल्लास का वातावरण रहेगा। दाम्पत्य जीवन में आपसी सामंजस्य बेहतर रहेगा। सेहत के लिहाज से आप चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे। कुछ लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे, साथ ही आपसे जुड़ने की कोशिश भी करेंगे। आईटी सेक्टर से जुड़े स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी। भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते बेहतर होंगे। काम में परिवार वालों का सहयोग मिलेगा। घर की सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। मॉस कम्युनिकेशन स्टूडेंट्स के लिए दिन शानदार है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है चार। मिथुन राशि वालों, आज का दिन सुनहरा रहने वाला है। आज आपको आर्थिक रूप से लाभ होगा। करियर में आपको अपने गुरु का सहयोग प्राप्त होगा। आज कामकाज की अधिकता आपकी सेहत पर असर डाल सकती है। आपकी सेहत को बेहतर बनाए रखने के लिए आपको सुबह शाम टहलना चाहिए, जिससे आप बेहतर फील करेंगे। आज आपको नकारात्मक सोच से बचना चाहिए। परिवार वालों के साथ कहीं घूमने का प्लान बनाएंगे। लेन देन के मामलों में आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पाँच। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आज किसी विशेष काम में मित्रों से बेहतर सलाह मिलेगी, जिससे आपका काम आसान होगा। आज आप खुद को आलस्य से भरा हुआ महसूस करेंगे। आपको व्यायाम करने की जरूरत है। आज आपको किसी भी अनजान व्यक्ति पर भरोसा करने से बचना चाहिए। इस राशि के जो छात्र फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कर रहे हैं, उन्हें आज कोई नई ड्रेस डिजाइन करने का मौका मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है एक। सिंह राशि वालों, आज आपके अंदर आत्मविश्वास की अधिकता रहेगी। साथ ही आपको तरक्की के कई अवसर भी मिलेंगे। आज परिवार के साथ धार्मिक यात्रा की योजना बना सकते हैं। आपको व्यापार में मुनाफा होने की उम्मीद है। स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा बेहतर रहेगा। आप कोई नया काम करने के बारे में सोच सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में सलाह मशवरे से आगे बढ़ने से सब कुछ अच्छा रहेगा। कॉमर्स स्टूडेंट्स को अपने किसी सब्जेक्ट में आ रही प्रॉब्लम का हल आज मिल जाएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है नाइन।
कन्या राशि वालों, आज का दिन आपके लिए ताजगी से भरा रहेगा। आज आपका खुशनुमा व्यवहार घर में रौनक का माहौल बना देगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन उत्तम है। आपको काम से जुड़ी कोई खास खुशखबरी मिलेगी। आप कार्य क्षेत्र में चुनौतियों का सामना करने में सक्षम रहेंगे। जीवन साथी के साथ शाम को कहीं घूमने भी जाएंगे। इससे आपके रिश्तों में मिठास बनी रहेगी। सामाजिक स्तर पर आप लोगों की मदद के लिए आगे बढ़ेंगे। इससे आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। मीडिया के क्षेत्र से जुड़े लोगों को सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आज कारोबार संबंधी यात्रा का योग बन रहा है, जिससे आपको धन लाभ भी होगा। आज आपके किसी घरेलू काम की गति धीमी हो सकती है। इससे आपकी परेशानी थोड़ी बढ़ सकती है, लेकिन जीवन साथी के सहयोग से सब ठीक हो जाएगा। आज दोस्तों के साथ कहीं घूमने का प्रोग्राम टल सकता है। सेहत के लिहाज से आपको तली भुनी चीज़ों को खाने से बचना चाहिए। इससे आपकी सेहत पर असर पड़ सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है आठ। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन बढ़िया रहेगा। घर में नए मेहमान के आने की संभावना है, जिससे परिवार का माहौल खुशनुमा बन जाएगा। जीवन साथी के साथ सामंजस्य स्थापित होगा। किसी मित्र के साथ मूवी देखने की प्लानिंग करेंगे। लव मेट्स, लव मेट्स के लिए आज का दिन शानदार है। बिजनेस करने वाले लोगों को आज कोई बड़ा ऑफर मिलेगा। आज आप अपने ऑफिस के काम में बहुत बिजी रहेंगे। किसी खास काम के लिए परिवार के लोगों को आपसे उम्मीदें होंगी। आप उन उम्मीदों को पूरा करने में भी सफल रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है एक। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको जरूरी काम निपटाने में सफल रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। दोस्तों के साथ आउटिंग पर जाने से आपको खुशी मिलेगी। धन से जुड़ी चिंताएं दूर हो जाएंगी। अपनी कार्यक्षमता के बल पर आपको आगे बढ़ने के कई मौके मिलेंगे। नींद पूरी होने के कारण आप बेहतर महसूस करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स के लिए आज का दिन फेवरेबल रहने वाला है। माता-पिता के सहयोग से समस्त कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है सेवन। मकर राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहने वाला है। आज आपको किसी शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। जीवन में आगे बढ़ने के कई मौके मिलेंगे। इस राशि के जो लोग फ्रीलांस काम करते हैं उनकी आमदनी में बढ़ोतरी होने की संभावना है। आपको अपनी मेहनत के हिसाब से फल की प्राप्ति होगी। आज व्यापार के सिलसिले से की गई यात्रा फायदेमंद रहेगी। जीवन साथी का सहयोग मिलने से आपका मन उत्साहित रहेगा। अगर आपकी कपड़े की शॉप है तो आज आपकी बिक्री में बढ़ोतरी होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है तीन।
कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खास रहने वाला है। आज घर परिवार में किसी मांगलिक आयोजन की रूपरेखा बनेगी। आर्ट्स स्टूडेंट्स को अपने टीचर्स का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। किसी विषय में आ रही समस्या आज आसानी से सुलझ जाएगी। वर्कआउट शुरू करने से आप चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे। आज आपको व्यवसाय से जुड़े सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे। सामाजिक स्तर पर आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। नौकरी पेशा लोगों को की आमदनी में बढ़ोतरी होगी। कार्यस्थल पर आपका प्रदर्शन बहुत शानदार रहेगा। दाम्पत्य जीवन में खुशियां भरी रहेंगी। लवमेट्स के लिए दिन शानदार रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है आठ। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहने वाला है। आज जीवन साथी की मदद मिलने से आपका कोई काम पूरा हो जाएगा। आज दोस्तों की सलाह बड़ी ही फायदेमंद रहेगी। आपको पैसे कमाने का नया जरिया प्राप्त होगा। टीचर्स के लिए दिन बेहतर रहने वाला है। आपको किसी काम में सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य को लेकर सावधान रहने की जरूरत है। योग करने से आप स्वस्थ रहेंगे। किसी काम के लिए जल्दबाजी में फैसला लेने से आपको बचना चाहिए। आज वाद विवाद से बचें। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है चार। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज किसी बच्चे को स्टेशनरी का सामान दें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज हरे कपड़े पहने तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों राजनीति से जुड़े लोग आज कुछ जरूरतमंद लोगों की मदद करेंगे। मूलांक दो, आज आपकी दी गई कोई परीक्षा, किसी परीक्षा का परिणाम आपके हक में आएगा। मूलांक तीन, आपका मन भक्ति भावना से भरा रहेगा। आसपास के किसी मंदिर में जा सकते हैं। मूलांक चार, आज के दिन परिवार के साथ किसी समारोह में शामिल होंगे। मूलांक पांच, आज किसी अनजान व्यक्ति की मदद करेंगे जिससे आपको शुभकामनाएं मिलेंगी। मूलांक छह, बिजनेसमैन की आज कोई बड़ी डील फाइनल होगी, दूसरी डील का कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। मूलांक सात, आज आपको वाहन चलाते समय थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। मूलांक आठ, डांस में रुचि लेने वाले लोग आज किसी प्रतियोगिता में भाग लेंगे। मूलांक नौ, जीवन साथी के साथ चल रही अनबन आज खत्म होगी, रिश्ते में मिठास बढ़ेगी। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे उन चीज़ों के बारे में जो घर या बिजनेस में धन को आने से रोककर दुर्भाग्य को बढ़ाती हैं। सबसे पहले बात करेंगे तिजोरी के पास या उसके पीछे रखी झाड़ू के बारे में।
जिस तिजोरी या अलमारी में आप अपने पैसे या पूंजी रखते हैं, उसी के पीछे अगर झाड़ू भी रखते हैं तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ऐसा करने से धन में कमी होती है। इसके अलावा किचन में दवाई का डब्बा रखना भी ठीक नहीं होता। इससे परिवार के सदस्यों की सेहत पर बुरा असर पड़ता है। उनके स्वास्थ्य में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। साथ ही घर में बाथरूम व शौचालय के दरवाजों को आवश्यकता न होने पर खुला नहीं छोड़ना चाहिए। इन्हें यूज़ करने के बाद तुरंत बंद कर दें, अन्यथा इससे घर और बिजनेस में लगातार पैसों का नुकसान होता रहता है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा उन चीज़ों के बारे में जो घर या बिजनेस में धन को आने से रोककर दुर्भाग्य को बढ़ाती हैं। उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज वैशाख शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि और रविवार का दिन है। दशमी तिथि आज रात आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगी। आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक वृद्धि योग रहेगा। इस योग में किए गए कार्यों में कोई रुकावट नहीं आती है, अपितु कार्यों में वृद्धि होती है। साथ ही आज पूरा दिन पूरी रात समस्त कार्यों में सफलता प्रदान करने वाला रवि योग रहेगा। योगों में रवि योग बहुत ही शुभ माना जाता है। रवि योग में तेरह प्रकार के कुयोगों का स्वतः ही विनाश हो जाता है। अतः रवि योग में किसी भी प्रकार के शुभ कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। साथ ही आज दोपहर बाद तीन बजकर तीस मिनट तक मघा नक्षत्र रहेगा। उसके बाद पूरा फाल्गुनी नक्षत्र लग जाएगा। मघा नक्षत्र की चर्चा तो हम कल ही कर चुके हैं, लेकिन फिर से याद दिला दूं कि आकाशमंडल में स्थित कुल सत्ताईस नक्षत्रों में से दसवां स्थान मघा नक्षत्र का है। मघा शब्द का अर्थ है बलवान या महान। इसका प्रतीक चिन्ह राज सिंहासन को माना जाता है, जो कि शासन, शक्ति और प्रभुत्व के साथ जुड़ा हुआ है। आपको बता दूं कि मघा नक्षत्र में तालाब बनवाना, कुएं खुदवाना, चिकित्सा का कार्य, विद्या अध्ययन, लेखन और शिल्प आदि से संबंधित कार्य करना बहुत शुभ माना जाता है। मघा नक्षत्र के स्वामी केतु हैं, जबकि इसकी राशि सिंह है। मघा नक्षत्र का संबंध बरगद के पेड़ से बताया गया है। अतः जिनका जन्म मघा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आज बरगद के पेड़ को किसी भी तरह की क्षति नहीं पहुंचानी चाहिए, कभी भी नहीं पहुंचानी चाहिए, और न ही उसके पत्तों को तोड़ना चाहिए और न ही उसकी लकड़ी को तोड़कर किसी प्रयोग में लाना चाहिए। इसके बजाय आपको आज बरगद के पेड़ को नमस्कार करना चाहिए, उसकी पूजा करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो ये थी वृद्धि योग, रवि योग और मघा नक्षत्र की चर्चा। अब बात करते हैं आज रविवार से जुड़ी कुछ खास बातों की।
आज रविवार का दिन है। रविवार का दिन भगवान सूर्य का माना जाता है। सूर्यदेव को रवि, भास्कर, दिनकर आदि नामों से भी जाना जाता है। सूर्य हमारे सौर मंडल का सबसे प्रमुख ग्रह है। आकाश में सभी ग्रह सूर्य के इर्द गिर्द चक्कर लगाते रहते हैं, इसीलिए सभी नौ ग्रहों में से सूर्यदेव का स्थान सबसे ऊंचा माना जाता है। शास्त्रों में सूर्य को जगत की आत्मा कहा गया है। परिवार रविवार को सूर्य भगवान की पूजा करने से समस्त कामनाओं की सिद्धि और अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा अगर आप समाज में अपना वर्चस्व कायम रखना चाहते हैं और अपने हर कार्य में घर के बड़े बुजुर्ग विशेषकर पिता का सहयोग चाहते हैं तो आज के दिन आपको सूर्यदेव के यंत्र की घर में स्थापना करनी चाहिए। आज आप चाहें तो सुनार से इस यंत्र को तांबे की धातु पर बनवा कर रख सकते हैं। आप सोने में भी बनवा सकते हैं, अन्यथा आप स्वयं भी इस यंत्र का निर्माण कर सकते हैं। यंत्र का निर्माण करने के लिए सफ़ेद कोरा कागज़ लेकर उस पर लाल पेन से सबसे पहले वर्गाकार आकृति बनाएं और उस आकृति में तीन तीन खाने वाली तीन पंक्तियां बनाएं, यानी कुल नौ खाने बनाने हैं। अब पहली पंक्ति में बाईं से बाईं तरफ से खाने पहले खाने में लिखिए छः एक आठ, फिर दूसरी पंक्ति के बाईं तरफ से पहले खाने में शुरू करके सात पाँच तीन, फिर आखिरी पंक्ति में दो नौ चार। इस प्रकार सूर्य यंत्र बनकर तैयार हो जाएगा। यंत्र बनने के बाद उसे मंदिर में स्थापित करके विधि विधान से उसकी पूजा करें और साथ ही सूर्यदेव के इस मंत्र का जप करें। ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। यंत्र का निर्माण करके सूर्यदेव के इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करने से आपका वर्चस्व कायम रहेगा, आपको हर तरह के सुख साधन प्राप्त होंगे और आपको अपने कार्यों में घर के बड़ों का सहयोग प्राप्त होगा। तो ये थी चर्चा आज रविवार के दिन सूर्य यंत्र की स्थापना की। और अब बात करते हैं आज रवि योग और रविवार के संयोग में शुभ फलों की प्राप्ति के लिए आपको कौन से उपाय करने चाहिए। अगर आप अपने अंदर ऐसा तेज कायम करना चाहते हैं कि दूसरे लोग आपको देखते ही अचंभित हो जाएं और आपसे बात करने के लिए मजबूर हो जाएं, तो इसके लिए आज के दिन दाल और चावल की खिचड़ी बनाकर उसमें तिल डालकर सूर्य भगवान को प्रणाम करके दक्षिणा सहित खिचड़ी किसी महिला को खिला दें। आज के दिन ऐसा करने से आप तेजस्वी होंगे, समाज में आपका तेज कायम होगा। अगर आप अपनी कार्यशैली को वर्तमान से बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए आज के दिन स्नान आदि के बाद एक कटोरी में बाजरा लेकर सूर्यदेव को देखते हुए थोड़े से बाजरे के साथ जल का छींटा मारे, फिर उस बाजरे को मंदिर या किसी धर्म स्थल पर दान कर दें। अगर आपके पास बाजरा मौजूद ना हो तो किसी दूसरे अन्न का दान कर दें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी कार्यशैली वर्तमान से काफ़ी बेहतर होगी।
आपकी तिजोरियां हमेशा भरी रहें, आपकी दिन दिन दूनी रात चौगनी तरक्की हो, इसके लिए आज रात के समय पीले रंग के कपड़े पहनकर उत्तर दिशा की ओर मुंह करके ऊन या कुश के आसन पर बैठ जाएं और अपने ठीक सामने एक लकड़ी की चौकी या पाटा रखकर उस, उस, उस पर साफ कपड़ा बिछाकर एक थाली रखें। अब उस थाली में केसर या रोली से स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं और स्वस्तिक पर लक्ष्मी जी की मूर्ति या महालक्ष्मी यंत्र स्थापित करें। अगर आपके पास उपलब्ध हो तो उस पाटे पर शंख भी स्थापित करें और उस शंख में थोड़े से चावल रख दें। अब पाटे के नीचे घी का दीपक जलाएं और मंत्र का जाप करें। मंत्र है सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी मुक्ति भुक्ति प्रदायिनी मंत्र पूते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। इस मंत्र का कम से कम 11 बार जाप करें और बाकी आपकी इच्छा और संकल्प पर निर्भर करता है। साथ ही मंत्र जाप के लिए अगर कमलगट्टे की माला हो तो बहुत ही श्रेष्ठ है। अगर संभव नहीं हो तो आप तुलसी या रुद्राक्ष की माला से भी जाप कर सकते हैं। अगर अच्छे काम के बावजूद आपको कार्यस्थल पर उचित मान सम्मान नहीं मिल पा रहा है और किसी को आपके काम की कद्र नहीं है, तो आज के दिन आपको सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए और 24 बार गायत्री मंत्र का पाठ करना चाहिए। गायत्री मंत्र आप जानते हैं, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आज के दिन ऐसा करने से आपको कार्यस्थल पर उचित मान सम्मान मिलेगा और लोग आपके काम की कद्र करने लगेंगे। अगर आप अपनी लीडरशिप एबिलिटी यानी नेतृत्व क्षमता का विकास करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए और किसी जरूरतमंद को कुछ मीठा भोजन कराना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके अंदर लीडरशिप एबिलिटी यानी नेतृत्व क्षमता का विकास होगा। और अगर आप करियर में अपनी तरक्की को लेकर चिंतित हैं कि भविष्य में आपके साथ क्या होगा क्या नहीं होगा, तो इसके लिए आज के दिन आपको सूर्यदेव को प्रणाम करके उनके मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। इस प्रकार मंत्र जप करने के बाद फिर से सूर्य भगवान को प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके करियर में खूब तरक्की मिलेगी और आप भविष्य के प्रति निश्चिंत भी होंगे। अगर आप उम्र में अपने से बड़े लोगों के साथ अच्छे संबंध स्थापित करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको मंदिर में गुड़ का दान करना चाहिए और सूर्यदेव के इस मंत्र का 21 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम ह्रीं घृणि सूर्य आदित्याय श्रीं। आज के दिन ऐसा करने से उम्र में बड़े लोगों के साथ आपके अच्छे रिश्ते स्थापित होंगे। अगर आप अपने बच्चों में कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने बच्चों के हाथ से मंदिर में गुड़ का दान करवाना चाहिए और इस मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम घृणि सूर्याय नमः। मंत्र जप के समय अगर आपके बच्चे भी साथ में हों तो और भी अच्छा।
आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चों के कॉन्फिडेंस लेवल में निश्चित रूप से बढ़ोतरी होगी। अगर आप अपने धन धान्य में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको सूर्य भगवान की पूजा करनी चाहिए। साथ ही गाय की गेहूं, गाय को गेहूं की रोटी खिलानी चाहिए और गाय माता का आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके धन धान्य में बढ़ोतरी होगी। अगर आपने अभी अभी कोई बिजनेस शुरू किया है लेकिन वो ठीक से नहीं चल रहा है तो उसकी सफलता के लिए आपको आज से लेकर अगले 27 दिनों तक लगातार सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए और अंतिम दिन तिल से 108 आहुतियां देकर छोटा सा हवन करना चाहिए। ये उपाय करने से आपका बिजनेस ठीक से चलने लगेगा। अगर आप किसी जरूरी काम से यात्रा पर जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप जिस किसी भी काम से यात्रा पर जा रहे हैं आपको उसमें लाभ मिले, तो यात्रा पर जाने से पहले आपको थोड़ा सा पानी अवश्य पीकर जाना चाहिए। साथ ही अगर संभव हो तो पानी पीने से पहले कुछ मीठा भी खाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपनी यात्रा से लाभ जरूर होगा। अगर आप स्पोर्ट्स एक्टिविटी में अपना बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको किसी ब्राह्मण के घर बाजरा दान करना चाहिए और उस घर के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति या घर के मुखिया का आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से स्पोर्ट्स एक्टिविटी में आपका बेहतर प्रदर्शन बना रहेगा। तो ये सारी चर्चा थी आज रविवार के दिन रवियोग के दौरान सूर्य संबंधी कौन से खास उपाय करके आप जीवन में तेज, कॉन्फिडेंस और तरक्की पा सकते हैं। उम्मीद है कि आप इस खास चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे। साथ ही याद दिला दूं कि कल के दिन मोहिनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। इसके अलावा आज प्लूटो वक्री होंगे। प्लूटो के इस वक्री गोचर का विभिन्न राशि वालों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, प्लूटो आपकी जन्मपत्रिका के किस स्थान पर वक्री होंगे और प्लूटो के अशुभ फलों से बचने के लिए और शुभ फलों की प्राप्ति के लिए क्या उपाय करने चाहिए, इसकी विस्तृत चर्चा हम कल ही करेंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होनी ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आपके कार्य क्षेत्र की अनेक विघ्न बाधाओं का आज अंत होगा, आज आपके सभी काम बनेंगे। बी, बड़ों की राय आपके लिए बेहतर साबित होगी, आज उनकी वजह से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। सी, ऑफिस में नए कर्मचारी से आपकी मुलाकात होगी, आपका स्वभाव उन्हें काफ़ी पसंद आएगा।
डी, आज किसी परिचित व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है, उनसे काफ़ी देर तक बातें करेंगे। ई, आपके शौर्य और पराक्रम में वृद्धि होगी, आज कोई नया कार्य करने के लिए मन में उत्सुकता रहेगी। एफ, आज कोई प्रोजेक्ट पूरा करने में दोस्तों की मदद मिलेगी, जिससे प्रोजेक्ट को समय से पूरा कर लेंगे। जी, नया कोर्स सीखने की इच्छा मन में आ सकती है, घर वालों से इस विषय में बात करेंगे। एच, आज परिवार के साथ अधिक समय बिताएंगे, बच्चों को आज अच्छा महसूस होगा। आई, व्यक्तिगत जीवन में थोड़ा सुधार लाएंगे, जिससे आपकी परेशानियां खत्म होंगी। जे, किसी कंपनी में काम कर रहे लोग स्टाफ के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। के, डांस में रुचि लेने वाले लोगों को अपने कोरियोग्राफर से आज नया कुछ सीखने का मौका मिल सकता है। एल, वैवाहिक जीवन की अनबन आज दूर होगी, खुशियों की नई किरण जागेगी। एम, व्यापारिक घाटे से आज आपको राहत मिलेगी, आज आपकी सेल में बढ़ोतरी होगी। एन, आज रुपए के लेन देन में सावधानी रखें, अपनों से नज़दीकियां भी बनाकर रखें। ओ, कार्यक्षेत्र में थोड़े व्यावहारिक रहने की कोशिश करेंगे, जिससे लोगों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। पी, आज दूसरों के सहारे अपना काम न छोड़ें, अन्यथा आपको परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। क्यू, दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे की सलाह लेकर काम करने से आपको सफलता मिलती रहेगी। आर, पुराने दोस्तों के साथ आज टाइम स्पेंड करेंगे, उनसे मिलकर आपको बहुत खुशी मिलेगी। एस, व्यापारिक दृष्टि से आज आपको अपनी आपकी सोच से अधिक लाभ होने की संभावना है। टी, लवमेट्स आज घूमने जा सकते हैं, एक दूसरे से अपनी गलतफहमियां दूर करेंगे। You, businessman आज किसी प्रोडक्ट की फ्रेंचाइजी लेने का मन बना सकते हैं, समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। वी, आज आप घर के बुजुर्गों को समय दे से दवाइयां दीजिए, साथ ही आज आप उनका ध्यान भी रखें। डब्ल्यू, पार्टनरशिप का बिजनेस शुरू करने से पहले किसी जानकार व्यक्ति की सलाह जरूर ले लें। एक्स, कंपटीशन स्तर पर की तैयारी कर रहे छात्रों को जल्द ही कामयाबी तक पहुंचने में सफलता मिलेगी। वाई, आज घर वालों की बात को बीच में न काटें, उनकी बातें आपका मार्गदर्शन करेंगी। जेड, नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल परिस्थितियां लेकर आया है। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं छिंदवाड़ा के प्राचीन हनुमान मंदिर के दर्शन। ये मंदिर छिंदवाड़ा में एक नीम के पेड़ के नीचे बना हुआ है। बताया जाता है कि यह मंदिर सैकड़ों वर्ष पुराना है, लेकिन आज भी यहाँ इसका पक्का फर्श न होकर गाय के गोबर से फर्श को लीपा जाता है। इस मंदिर की खास बात यह है कि यहाँ हर मंगलवार और शनिवार को बजरंगबली का दरबार लगता है।
जिसमें लोग अपनी समस्याएं लेकर हनुमान जी के सामने आते हैं और बंद लिफाफे में लिखित रूप में अपनी समस्या बताते हैं। ऐसी मान्यता है यहाँ अर्जी लगाने से हर समस्या दूर होती है। मनोकामना पूरी होने पर लोग यहाँ नारियल चढ़ाते हैं। यहाँ हजारों नागरिकों से मंदिर की दीवारें हजारों नारियलों से, नारियल नारियल कोकोनट, हजारों नारियलों से मंदिर की दीवारें बनाई गई हैं। तो आप भी कीजिए इस अद्भुत मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे उठी हुई नाक वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। जिन लोगों की नाक अच्छी तरह उठी हुई होती है, यानी कि जिनकी नाक ना अधिक मोटी होती है और न पतली, न ही बहुत बड़ी होती है, ऐसे लोग बहुत ही शुभ माने जाते हैं। इस तरह की नाक की आकृति को आप एक आदर्श आकृति मान सकते हैं। ये लोग बड़े ही धन्य होते हैं, इन्हें हर तरह से मान सम्मान मिलता है, इनकी किस्मत भी इनका पूरा साथ देती है, लेकिन ये अपनी किस्मत का कभी भी गलत फायदा नहीं उठाते। इनका आचरण हमेशा अच्छा बना रहता है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा उठी हुई नाक वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 30 अप्रैल को वैशाख शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि है। दशमी तिथि में कलम्बी के शाक का सेवन नहीं करना चाहिए। कलम्बी एक पत्तेदार सब्जी है जो कि पानी के स्रोत के पास उगती है। दशमी तिथि आज रात आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद एकादशी तिथि लग जाएगी जो कि कल रात दस बजकर दस मिनट तक रहेगी। एकादशी तिथि में शिम्बी यानी कि सेम की सब्जी का सेवन निषिद्ध है। इसका सेवन करना आपकी संतान के लिए हानिकारक हो सकता है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पूर्व और दक्षिण पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मत मत रिंग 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 फट फट ठा ठा ए ही ही रुद्र आज्ञापयति स्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज माता या बुजुर्ग महिला का आशीर्वाद लें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. भविष्यवाणी में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।